Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं सुजाता, आप देख रहे हैं MommysDiaryHindi, सीखो तो पूरा सीखो। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कौन सी ज़रूरी दवाइयां हैं जो हमारे पास हमेशा होनी चाहिए हमारे बच्चों के लिए।
मेरे सारे वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।
तो सबसे पहली चीज़ है और सबसे ज़रूरी चीज़ है जो हमारे घर में, हमारे पर्स में, बैग में हमेशा होनी चाहिए, वो है थर्मामीटर। थर्मामीटर बहुत टाइप के आते हैं। अब मैं जो थर्मामीटर यूज़ कर रही हूँ वो ये है, एक फोरहेड थर्मामीटर है ये, क्योंकि जो दूसरा थर्मामीटर आता है जिसको हम यहाँ लगा के चेक करते हैं, शौर्य वो नहीं लगवाता है, बिल्कुल भी उसको पसंद नहीं है, तो इसलिए मैंने ये वाला थर्मामीटर लिया। ये हम पाँच सेकंड में टेम्परेचर बता देता है, ऐसे फोरहेड पे लगाना होता है, और इसलिए ये बहुत अच्छा है कि बच्चे चिड़चिड़ भी नहीं करते, उनको अच्छा भी लगता है और टेम्परेचर भी चेक हो जाता है। लेकिन मुझे जो एक प्रॉब्लम लगती है वो यही लगती है कि बच्चों का जो फोरहेड है वो नॉर्मली बॉडी टेम्परेचर से ज़्यादा गर्म होता है, तो उसका मतलब एक्चुअल फीवर उतना नहीं होगा जितना ये शो करेगा, ये वही शो करेगा जितना उसके फोरहेड का टेम्परेचर है। तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे इसमें हो जाता है, नहीं तो ये बहुत अच्छा थर्मामीटर है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी अगर आपको चेक करना है तो। कोई भी थर्मामीटर आप यूज़ करें, लेकिन थर्मामीटर जो है वो मस्ट है, आपके पास ज़रूर होना चाहिए। कभी बच्चे को आपको लग रहा है फीवर है तो आप थर्मामीटर लगा के चेक कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है, दूसरी दवाई है पैरासीटामोल का या क्रोसिन का सिरप, ये भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि बच्चों को जो है वैक्सीनेशन की वजह से जनरली फीवर आ जाता है। जब भी हम उनको कोई इंजेक्शन लगवाते हैं उसकी वजह से भी उनको फीवर आ जाता है। वेदर चेंज की वजह से, कभी मच्छर ने काट लिया, किसी न किसी रीज़न से बच्चे को अगर फीवर आ जाता है तो जो डॉक्टर रिकमेंड करते हैं वो सिर्फ पैरासीटामोल ही होता है। तो पैरासीटामोल हमेशा आपके पास होना ही चाहिए। तीसरी दवाई है कोलिकेट ड्रॉप्स। कोलिकेट ड्रॉप्स होती हैं एक्चुअली छोटे बच्चों के लिए होती हैं। बच्चों को गैस की प्रॉब्लम बहुत होती है, एक साल तक तो बहुत ही ज़्यादा होती है गैस की प्रॉब्लम। तो जो ये कोलिकेट ड्रॉप्स हैं ये बच्चों की गैस की प्रॉब्लम को दूर करती हैं और उनके पेट में जो दर्द हो रहा होता है या फिर उनको जो डाइजेशन से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज़ होते हैं उनको भी ये सॉल्व करती है। बहुत अच्छी ड्रॉप है और पीडियाट्रिशियन इसको रिकमेंड करते हैं। तो ये जो है अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए कोलिकेट ड्रॉप्स। बहुत अच्छी ड्रॉप्स हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट्स इनके नहीं हैं। तीसरी दवाई है जो आपके पास होनी चाहिए वो है ये नेज़ो क्लियर। बच्चों का जो है नाक ब्लॉक होना बहुत नॉर्मल है। I think almost सब बच्चों के साथ ही होता है कि उनका जो नाक है वो बंद हो जाता है। जैसे ही वेदर चेंज होगा नाक बंद हो जाएगा, एसी में बच्चा ज़्यादा देर सो गया तो नाक बंद हो जाएगा, कूलर में है तो नाक बंद हो जाएगा। तो मतलब जैसे वेदर चेंज होता है तो नाक बंद होना बच्चों के लिए एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है।
और ये प्रॉब्लम तभी उनको फील होती है जब बच्चा सोता है। जब बच्चा सोता है तो उनको जो है सांस लेने में दिक्कत आती है, इसकी वजह से उनकी जो है नींद भी ख़राब होती है और बच्चा परेशान भी हो जाता है। जो नाक ब्लॉक हो गया होता है उसको एकदम खोल देते हैं ये नेजोक्लियर। तो इसकी एक एक दो दो ड्रॉप आप अपने बच्चे की नाक में डालोगे तो बच्चे को बहुत रिलैक्स मिलेगा और उसको नींद आराम से आएगी, वो आराम से सो पाएगा। तो एक ये नेजोक्लियर है जो ज़रूर आपके पास होना चाहिए आपके बैग में। नेक्स्ट है विक्स बेबी रब। छोटे बच्चों के लिए आता है बेबी रब और बड़े बच्चों के लिए आता है विक्स वेपो रब। तो विक्स बेबी रब मैं अभी यूज़ कर रही हूँ, ये बहुत अच्छा मुझे लगा और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपके बच्चे को नुकसान पहुँचाएगी और ये बहुत असर भी करता है। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि ये आपके बच्चे के खांसी जुकाम को, कोल्ड कफ को ठीक कर देगा, लेकिन रात में आपका बच्चा आराम से सोएगा, चाहे उसको बेशक कितना भी खांसी जुकाम क्यों ना है। जो बच्चे होते हैं बार बार रात को सोते टाइम उनको सबसे ज़्यादा खांसी आती है। अगर बच्चे को खांसी हो रखी है तो सबसे ज़्यादा परेशान करती है रात में। जब बच्चा सोता है थोड़ी थोड़ी देर में उनके गले में खराश होती है, बार बार खांसते हैं, नींद ख़राब होती है। तो ये विक्स बेबी रब लगाने के बाद जो है उनको नींद बड़ी अच्छी आती है, खराश को थोड़ा कम कर देती है। अब ब्लॉक होते हैं जो नाक और चेस्ट कंजेशन होती है उसको कुछ घंटों के लिए ये कम कर देती है और बच्चे की नींद अच्छी आती है। तो ये विक्स बेबी रब जो है मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ और मेरे लिए तो ये बहुत इफ़ेक्टिव रहा है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। नेक्स्ट है कैलकेरिया। ये तो सबको पता होगा, सबने सुना होगा और सबने I think खाया भी है, मैंने भी खाया है। सबके पेरेंट्स भी सजेस्ट करते हैं कि जब बच्चों को टीदिंग हो तो उनको कैलकेरिया आप ज़रूर दें। और डॉक्टर रिकमेंड नहीं करते हैं, होम्योपैथिक डॉक्टर रिकमेंड करेंगे, लेकिन ये टीदिंग के लिए अच्छी दवाई है। मुझे नहीं पता इसमें ऐसा क्या है कि ये टीदिंग पेन में रिलीफ देती है, लेकिन ये दवाई बहुत अच्छी है, बच्चे के टीदिंग पेन में रिलीफ देगी। इसमें जो है मेनली कैल्शियम होता है। जो जब बच्चों में टीदिंग होती है तो उस टाइम पे उन्हें कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन वो टीदिंग से इतने परेशान होते हैं कि वो खाना वाना दूध वूध सब कम कर देते हैं। तो कैलकेरिया उस टाइम पे आप जब अपने बच्चों को दोगे ना तो कैल्शियम की कमी उनमें नहीं होगी, टीदिंग का प्रोसेस उनका ईजी हो जाएगा। नेक्स्ट है डायपर रैशेज़ क्रीम। अब इसका नाम है डायपर रैशेज़ क्रीम, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ डायपर आप पहनाओगे तभी आपको ये यूज़ करनी है। मेनली ये है एक रैश क्रीम, और रैश बच्चे को डायपर की वजह से भी हो सकते हैं, नैपी की वजह से भी हो सकते हैं। कभी भी अगर बच्चे की स्किन जो है वो गीली रह जाएगी तो उसको रैशेज़ हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि डायपर की वजह से ही हो, नैपी की वजह से, डायपर की वजह से, लूज़ मोशंस की वजह से, किसी भी वजह से बच्चे को जो है वो रैशेज़ हो सकते हैं। और गैस के बाद जो सबसे ज़्यादा पेनफुल चीज़ जो बच्चे के लिए होती है वो रैशेज़ ही होते हैं। तो कोशिश करें कि बच्चे को रैश ज़िंदगी में कभी ना हो और ये जो डायपर रैश क्रीम है, इसको आप एक अपना रूटीन बना लें, चाहे बच्चे को रैशेज़ हुए हैं चाहे ना हुए हैं, उसको रैशेज़ क्रीम आप ज़रूर लगाएं। और अगर आपको लग रहा है थोड़ा थोड़ा रेड उसकी स्किन होना शुरू हो गई है तो ज़रूर लगाएं। और बच्चे की जो डायपर एरिया है उसको बिल्कुल ड्राई करके उसके बाद लगाएं। बच्चे की स्किन कभी भी गीली नहीं रहनी चाहिए। और छोटे बच्चे की स्किन जैसे ही गीली होगी वो रेड हो जाएगी, उसमें रैशेज़ हो जाएंगे। तो डायपर रैशेज़ क्रीम आप ज़रूर अपने पास रखें। मैंने हिमालय का डायपर रैशेज़ क्रीम यूज़ किया है, ये बहुत अच्छा लगा मुझे। टचवुड शौर्य को कभी रैशेज़ हुए नहीं, तो मैंने कभी इसको स्विच भी नहीं किया। आपको जो ब्रांड अच्छा लगे, जो कंपनी अच्छी लगे, आप किसी का भी लें, लेकिन डायपर रैश क्रीम आपके पास ज़रूर होना चाहिए। और नेक्स्ट और लास्ट है हमारे पास, वो है मॉस्किटो रेपेलेंट। कोई भी लें, रोल ऑन लें, क्रीम लें, जेल लें, किसी कंपनी का लें, जो आपके बच्चे को सूट हो जाए, जो आपको अच्छा लगे और जिस जो इफ़ेक्टिव भी हो, जिसको लगाने के बाद मच्छर बच्चे को ना काटें, वो चीज़ आप लें। मेरे पास मामा अर्थ का है, ओडोमोस है, मैं ज़्यादातर ओडोमोस यूज़ करती हूँ, समटाइम्स मामा अर्थ भी यूज़ कर लेती हूँ। ये जनरली मेरे बैग में रहता है, ये घर पे होता है। तो आप कोई भी यूज़ करें, लेकिन मॉस्किटो रेपेलेंट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। तो ये हैं वो आठ ज़रूरी चीज़ें जो आपके पास हमेशा होनी चाहिए, आपके घर पे हमेशा होनी चाहिए। और आप घर से बाहर भी जाते हैं, चाहे एक दिन के लिए जाएं, चाहे दो दिन के लिए जाएं, ये आठों चीज़ आपके बैग में हमेशा होनी चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चों को किस चीज़ की वजह से कब क्या प्रॉब्लम हो जाए, कब उनको बुखार आ जाए, या तो एकदम से आप इधर उधर ना भाग रहे हो कि क्या करूँ, दवाई तो है ही नहीं, तो यह आप हमेशा अपने पास रखें। लेकिन आपको जब भी ये दवाई देनी पड़े, मान ली फीवर आ गया, आप सोच रहे हो पैरासीटामोल दे दूं, या तो आपको उसका एक्चुअल डोज पता होना चाहिए, नहीं तो डॉक्टर से पूछे बिना जो है आप ये दवाइयाँ यूज़ ना करें। अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें कि बच्चे को फीवर है या ये प्रॉब्लम है और ये गैस की प्रॉब्लम है, क्या मैं कोलिकेट दे दूं या पैरासीटामोल दे दूं। तो डॉक्टर से हमेशा ज़रूर कंसल्ट करना है, क्योंकि हर बच्चा अलग होता है। तो हो सकता है किसी बच्चे को किसी दवाई की वजह से एलर्जी हो, तो जिस डॉक्टर के आप पास जाते हैं उनके पास तो बच्चे की हिस्ट्री होती है और उन्हें पता होता है कि इस दवाई से इसको कोई एलर्जी है या नहीं है। तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें कि मैं ये दवाई दूँ या ना दूँ। तो I hope आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। और मेरा थोड़ा गला ख़राब है तो उसके लिए प्लीज़ सो सॉरी। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है, हेल्पफुल लगा है, तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। जितने पेरेंट्स के साथ हो सके शेयर ज़रूर करना। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके मैं आती रहूँगी। तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहें, बच्चों का ध्यान रखें।